ग्राम सेवक भर्ती का जो बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, आखिरकार ग्राम सेवक की भर्ती स्टार्ट हो चुकी है। किस प्रकार अप्लाई करना है और सबसे मेन बात, आज की वीडियो आप सभी देख लीजिए ऑल हिमाचल के कैंडिडेट्स, क्योंकि सभी के लिए एक तरह का प्रोसेस रहेगा और इसमें आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी जाएगी, जिसमें आपको यह दिखाया जाएगा कि आपको मार्क्स किस प्रकार आवंटित किए जाएंगे, मतलब आपको शॉर्टलिस्ट किस प्रकार किया जाएगा, वो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर आज की वीडियो में दी जाएंगी। A to Z apply process आपको बता दिया जाएगा, एज क्वालिफिकेशन के साथ साथ मेन जो फोकस रहेगा हमारा वो बताया जाएगा आपको कि मार्क्स किस प्रकार आपको डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। चलिए आज वाला जो अपडेट है उसकी तरफ नज़र डाल देते हैं जल्दी से। और हाँ दोस्तों, अपडेट देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को जरूर ऑल पर सेट कीजिए। इससे यह फ़ायदा होगा कि जब फ्यूचर में कोई पोस्ट हम अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आपके फ़ोन में मिल जाएगी। तो सभी ध्यान से सुनते रहना, अपडेट किसी डिवीज़न के लिए आई हुई है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, बट सबसे पहले मैं आपको मेरिट लिस्ट कैलकुलेट करके बता देता हूं किस प्रकार क्राइटेरिया रहेगा आपका सिलेक्शन प्रोसेस का। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन को तीन बड़े हिस्सों में, मतलब चार पांच हिस्सों में बांटा गया है, A B C D E F तक। सबसे पहले ए में एजुकेशन क्वालिफिकेशन में क्या क्या है, आपके जितने ट्वेल्थ मार्क्स में आए हुएंगे उसको परसेंटेज के हिसाब से जो होगी वो डिवाइडेड बाई टू किया जाएगा, उसके आपको मैक्सिमम पचास मार्क्स दिए जाएंगे। इतनी बात आ गई। फिर परसेंटेज ऑफ मार्क्स ऑब्टेन्ड, अगर आपने ट्वेल्थ में अगर कॉमर्स लिया हुआ था या फिर मैथ्स या फिर इकोनॉमिक्स लिए हुए थे क्लास ट्वेल्थ में, उसके आपको पाँच नंबर आवंटित किए जाएंगे, डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। फिर किसी ने अगर ग्रेजुएशन की हुई है तो ग्रेजुएशन के मार्क्स डिवाइड किए जाएंगे ट्वेंटी से, तो वो मार्क्स भी आपको आवंटित किए जाएंगे। मैक्सिमम मार्क्स इसमें पाँच दिए जाएंगे आप सभी को। अब यहाँ पर बात आती है फोर्थ नंबर की, अगर किसी ने भी बेसिक कोर्स किया हुआ है कंप्यूटर एप्लीकेशन का मिनिमम एक साल का, तो उनको बारह नंबर यहाँ पर दिए जाएंगे, ये महत्वपूर्ण रहेगा। अब मैंने पहले ही बोला हुआ था कि ग्राम सेवक का काम कंप्यूटर पर होता है, तो उनको कंप्यूटर का मिनिमम डिप्लोमा होना चाहिए। तो किसी ने भी अगर एक साल का किया हुआ है ड्यूरेशन मिनिमम बेसिक ही किया हुआ कंप्यूटर का, तो उनको सब्जेक्ट के हिसाब से बारह नंबर दिए जाएंगे। ये बात आ गई ए नंबर की एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की, इतने नंबर दिए जाएंगे आपको। फिर बी नंबर के एक्सपीरियंस आ जाता है, तो two marks shall be awarded for every one year, मतलब एक साल के लिए आपको दो नंबर दिए जाएंगे किसी भी पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में अगर आपने काम किया हुआ है, मतलब एक साल के आपको दो नंबर दिए जाएंगे। अगर दो साल किए हुए हैं तो चार नंबर दिए जाएंगे। मैक्सिमम दस दस नंबर यहाँ पर आपको आवंटित डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे, मैक्सिमम टेन मार्क्स यहाँ पर आपको दिए जाएंगे। अब वो आपके एक्सपीरियंस का हिसाब लगाया जाएगा। फिर अगर कोई S C S T O B C category से बिलोंग करता है पाँच नंबर दिए जाएंगे। कोई बी पी एल फैमिली से बिलोंग करता है उनको पाँच नंबर दिए जाएंगे। या इसी के साथ in case applicant is resident, क्योंकि ये पोस्ट किसके लिए निकली आई हुई है, अब यहाँ पर निकली हुई है तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे अन्नी के लिए ये पोस्ट निकली हुई है, तो अगर अन्नी से ही रेजिडेंट है तो उसको पाँच नंबर वहाँ पर मिले जो है वो मिलेंगे।
इतनी बात आ गई। अगर मान लीजिए कहीं कुल्लू ब्लॉक के लिए आई हुई है तो कुल्लू के लिए यहाँ पर लिखा जाएगा तो अगर वहीं का रेजिडेंट है उसको पाँच नंबर दिए जाएंगे। ऐसे ही पूरे हिमाचल के जिस जिस भी जगह निकलती जाएगी, अगर वहाँ के आप रेजिडेंट्स होंगे तो आपको पाँच नंबर वहाँ पर दिए जाएंगे। In case applicant in handicapped, अगर हैंडीकैप्ड नौ चालीस प्रतिशत से ऊपर अगर हैंडीकैप्ड है कोई, उसको भी तीन नंबर यहाँ पर दिए जाएंगे। इस प्रकार मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि किसके लिए यह इन्फॉर्मेशन आई हुई है। तो सभी के लिए आएगी ये इंफॉर्मेशन, बट आपके लिए आज की वाली पोस्ट आई हुई है, टू पोस्ट ऑफ ग्राम रोजगार सेवक की पोस्ट निकली हुई है, जिसमें आपको सत्रह अक्टूबर 2022 तक के पहले पहले ये फॉर्म आपको पहुंचाने होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो अन्नी इस पते पर आपको पहुंचाने होंगे सभी फॉर्म। ये देखिए यहाँ पर सीईओ पंचायत, जहाँ पर कुछ थोड़ा ब्लर सा आया हुआ है, block development officer Anni district Kullu हिमाचल प्रदेश में आपको आपके सभी फॉर्म पहुंचाने होंगे। सेल्फ अटेस्टेड करके आपको और फोटोकॉपीज़ भी पहुंचानी होंगी, जैसे ट्वेल्थ की मार्क लिस्ट आपको भेजनी होगी, आ, आ, किसी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो भेज दीजिए, कंप्यूटर एप्लीकेशन का डिप्लोमा है वो भेज दीजिए। इन सभी की जिन जिससे आपको नंबर दिए जाएंगे वो सभी आप फोटोकॉपी साथ में ज़रूर भेजें। APPLICATION FORM का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। इतनी बात आ गई। तो आज अन्नी के लिए यह रिक्वायरमेंट आउट की गई है, फिर आ, किसी और डिवीज़न की भी, क्योंकि सभी डिवीज़न के लिए निकलेगी और हिमाचल के लिए, क्योंकि क्राइटेरिया सभी के लिए सेम रहेगा। तो जिस जिस अपडेट निकलता जाएगा उस उसकी अपडेट हम आपको देते जाएंगे। इस प्रकार आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया यहाँ पर रखा गया है। I hope पूरी इन्फॉर्मेशन आपको पता चल गई होगी और पता चल गया होगा कि, कि कहाँ के लिए आज पोस्ट निकली हुई है। तो जल्दी से आप अप्लाई कर सकते हो। सत्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस लास्ट डेट आप सभी के लिए रखी गई है।